नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खबर में हैं आपके साथ चुबानी पांडिय अपनी लव स्टोरी सुपर हिट करने के बाद अब साक्षी अजितेश गायब हैं लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इलाबाद हाई कोट में पेशी के बाद आखिर साक्षी और जितेश कहा हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर साक्षी और जितेश उसके बाद से कहां गायब हो गए उत्तरप्रदेश के बरेली जिले की बिथरी विधानसबा सीट से विधायक राकेश मिश्रा उर्फ पपु भरतौल की बेटी साक्षी मिश्रा और जितेश की शादी की खबर ने मीडिया में खुबसूर किया बटोरी एक वाइरल विडियो के बाद चर्चा में आया एक मामला इलाबाद हाई कोट तक पहुँचा कोट ने साक्षी मिश्रा और जितेश की शादी को वैद मान और पुलिस को दोनों को सुरक्षा देने का नरदेश दिया उत्तरपदेश के DGP के कहे अनुसार पुलिस की एक टीम दिल्ली NCR के लिए भेजी गई ताकि साक्षी और जितेश को सुरक्षा दिया जा सके उन दिनों दोनों न्यूस चैनल्स को इंटरव्यू दे रहे थे इसी के आधार पर पुलिस यहाँ पहुँची थी के बाद पुलिस दोनों को कड़ी सुरक्षा के बीच बमरॉली एरपोर्ट ले गई वहां से दोनों को पुलिस सुरक्षा में हेलिकॉप्टर से किसी सुरक्षि जगा भेज दिया गया हालाकि सुरक्षा कार्णू से जगा का खुलासा नहीं किया गया है तो इलाबाद हाई कोट में पेशी के बाद से साक्षी और जितेश रचाना गायब हो गया और लोगों के मन में सवाल उठने लगा कि आखिरे दोनू कहां चले गए लेकिन सुरक्षा के कार्णू की वज़े से ये दोनू कहां है इस बात की कोई जानकारी नहीं है जादा जानकारी और तमाम खबरों के लिए बने रही मारे साथ तो देखते रहे आज की खबर नमस्कार